Question is find the square root of each of the following numbers by using the method of prime factorization. तो हमें ये कुछ नंबर्स दिए हुए हैं और हमें इनका square root निकालना है by the method of prime factorization. Prime factorization method जो होता है वो सबसे सिंपल मेथड है square root निकालने का। ओके तो जैसे हमारा पहला पार्ट है 225 हमें इसका square root निकालना है। Prime factorisation method simple जैसे हम एलसीएम कैलकुलेट करते हैं वही है। तो ये है 225 तो सबसे पहले तो हम prime fact prime numbers list out कर लेते हैं। तो हमारे वन टू टेन में प्राइम नंबर्स कौन कौन से हैं? टू थ्री फाइव एंड सेवन ठीक है? तो हम इनको, इस नंबर को इन नंबर से सबसे पहले इन नंबर से डिवाइड करके देखेंगे। तो 225 टू के टेबल में तो नहीं आता। तो अब इसको चेक करते हैं ये थ्री के टेबल में आता है कि नहीं। 225 को थ्री से डिवाइड किया तो थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन एंड थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। तो मतलब ये थ्री के टेबल में आता है तो इसको थ्री से डिवाइड किया, यहाँ पे थ्री लिख दिया और यहाँ पे क्या आ गया सेवेंटी फाइव। अब सेवेंटी फाइव जो है वो अगेन थ्री के टेबल में आता है तो यहाँ पे एक थ्री और आ गया और ये थ्री ट्वेंटी फाइव ज़ा सेवेंटी फाइव होता है। अब ट्वेंटी फाइव हमें पता है किसके टेबल में होता है फाइव, तो ये फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव होता है, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और फाइव वन ज़ा फाइव होता है। अब square root निकालना है तो मतलब square square का मतलब होता है टू, तो ये दो नंबर्स हैं, इसकी जगह एक नंबर आ जाता है और ये दो फाइव है, इसकी जगह एक फाइव लिख देते हैं हम। तो that means two twenty five exactly आया क्या, three into three into five into five. Okay, हमें क्या कैलकुलेट करना है, टू ट्वेंटी फाइव का square root. तो वो क्या होगा, इन दो की जगह एक नंबर थ्री और इन दो की जगह एक नंबर फाइव, तो ये क्या आ गया, three into five fifteen. That means two twenty five का square root क्या है, फिफ्टीन। ओके, उसी तरह हम सेवन ट्वेंटी नाइन का कैलकुलेट करेंगे। सेवन ट्वेंटी नाइन का भी सेम मेथड से सेवन ट्वेंटी नाइन लिख दो यहाँ पे, और ये थ्री टू के टेबल में तो नहीं आता, तो चेक करते हैं थ्री के टेबल में आता है कि नहीं। इट्स थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री थ्री ज़ा नाइन। That means ये थ्री के टेबल में आता है, तो थ्री टू फोर्टी थ्री ज़ा सेवन ट्वेंटी नाइन। अब ये भी अगेन थ्री के टेबल में आता है, थ्री एटी वन ज़ा, फिर ये भी थ्री के टेबल में आता है, थ्री ट्वेंटी सेवन ज़ा, देन थ्री नाइन ज़ा, थ्री थ्री ज़ा एंड थ्री वन ज़ा। तो अच्छा, अगर हमें ये चेक करना है कि ये थ्री के टेबल में आता है कि नहीं, तो there is an easy method. इन ये जो सभी नंबर्स हैं इन सब का सम कर दो, seven two nine, seven two और नाइन का सम किया तो nine plus two eleven, eleven plus seven eighteen, eighteen आया। अब ये चेक करो एटीन थ्री के टेबल में आता है कि नहीं, तो हमें तो पता है कि एटीन थ्री का मल्टीपल है, तो दैट मीन्स ये पूरा नंबर भी थ्री के टेबल में आता होगा। ओके, तो अब हमें, अब हम सेवन ट्वेंटी नाइन का क्या आया, three into three into three into three into three into three seven twenty nine तो ये आया। अब सेवन ट्वेंटी नाइन का square root क्या होगा? ये सब जो इन सब के पेयर्स बना के उसकी जगह एक नंबर लिख दो। Three into three into three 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 ज़ा नाइन नाइन थ्री ज़ा twenty seven that mean seven twenty nine twenty seven का square root है।